जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSTC 2021 की 1st Counseling List जो है जारी हो चुकी है। किस तरीके से आप जो है BSTC की 1st Counseling List के अंतर्गत आपको College Allotment हुई है या नहीं हुई है, कॉलेज आपको मिली है या नहीं मिली है, वो आप किस तरीके से चेक कर पाएंगे, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन में किस तरीके से घर बैठे आराम से दो मिनट में। साथ ही दोस्तों, आप किस तरीके से अपना जो 1st Round का जो अलॉटमेंट लेटर है वो कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, कितनी जो है कट ऑफ रही है इस बार फर्स्ट लिस्ट की, और इसी के साथ जो 2nd list है वो कब जारी की जाएगी, इन तमाम टॉपिकों के ऊपर इस वीडियो में हम बातचीत करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी तरीके से BSTC और पीटेट से संबंधित जुड़ी हर प्रकार की छोटी से बड़ी अपडेट पाने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास में बेल घंटे के निशान को दबा के और नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के अंतर्गत गूगल का न्यू पेज ओपन कर लेना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है BSTC। जी हाँ दोस्तों, आप लिखेंगे BSTC। जैसे आप BSTC लिखेंगे तो आपके सामने जो पहली ऑफिशियल वेबसाइट है वो आएगी। आप देख सकते हैं pre D L E L E D examination 2021, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने जो ऑफिशियल वेबसाइट है BSTC की वो ओपन होगी। इसमें आपको जो है नीचे की साइड आना है स्क्रॉल करते हुए। जैसे आप नीचे की साइड आएंगे तो आपको यहाँ पे जो है ऑप्शन मिलेगा check here for pre D L E D 2020। आपको इसके ऊपर चेक मार्क लगा देना है, यानी कि इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने जो है इस तरीके से जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा फॉर कैंडिडेट्स, इसके अंतर्गत आप देखेंगे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट रिजल्ट, यानी कि आपको ये ऑप्शन मिलेगा इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट रिजल्ट। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से आप कोई भी दो डिटेल से जो है अपना College Allotment letter जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं get allotment result by any two details, यानी कि कोई भी दो डिटेल्स से आप अपना अलॉटमेंट लेटर है वो, वो डाउनलोड कर सकते हैं। चाहे तो आप रोल नंबर से भी कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ, चाहे तो आप रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ लगा सकते हैं या फिर एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ लगा के आपको गेट अलॉटमेंट रिजल्ट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने आपका जो अलॉटमेंट लेटर है, आपको कौन सी कॉलेज मिली है वो आपके सामने शो होगा। साथ ही दोस्तों आपको कॉलेज मिली है तो कॉलेज आपको कौन सी चॉइस की कॉलेज मिली है उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों आपके कितने नंबर आ रहे थे, किस कैटेगरी से थे, कि आपको कौन से नंबर की कॉलेज मिली है, ये आप ज़रूर मेंशन कीजिएगा ताकि हम कट ऑफ का वीडियो बना सके, बता सके कितनी कट ऑफ जो है इस बार गई है फर्स्ट लिस्ट की। 2nd list की हम बात करें तो फिर से जो है ये पूरी प्रक्रिया होने के बाद, फर्स्ट लिस्ट का पूरा काम होने के बाद इसके अगले दिन से फिर से काउंसलिंग होगी। अगर आप उसमें जो है कॉलेज कॉलेजों में जो है बढ़ोतरी करना चाह रहे हैं या फिर कॉलेजों में आप और कॉलेज ऐड करना चाह रहे हैं तो वो कर सकते हैं। फिर से सबमिट होगा और उसके बाद फिर से जो है सेकंड लिस्ट की College Allotment letter है वो जारी किया जाएगा। तो दोस्तों हम आपको बता दें इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं 2020 का, 21 का, किसी भी साल का आप इसी तरीके से चेक करेंगे। और पीटेट में भी सेम तरीका रहेगा, लेकिन फिर भी हम आपको पीटेट की जैसे लिस्ट आएगी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले अगर आप हमारे द्वारा निकलवाना चाह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने रोल नंबर, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आप ज़रूर शेयर करें ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में लाइव आपके सामने निकाल के बता सकें। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल घंटे के निशान को दबा के और नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें।